Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे June 2022 Term End Exam Form के बारे में। देखो, इग्नू की तरफ से जब भी Exam Form रिलीज किया जाता है, student number of problem face करते हैं। नाउ इस बार भी जब June 2022 Term End Exam के लिए Exam Form रिलीज किया गया है तो स्टूडेंट बहुत सारे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। उन सब प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे, क्या सॉल्यूशन हो सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इग्नू के रिलेटेड हर एक ट्रस्टेड एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिल पाए। और अगर आप लोग चाहें तो AH Helpline चैनल का मेंबरशिप भी ले सकते हैं, जिससे आप लोग को हर एक चीज में टॉप मोस्ट प्रायोरिटी दी जाएगी और जो भी आप लोग का डाउट होगा विद इन 24 आवर के अंदर क्लियर करने का कोशिश किया जाएगा। नाउ देखो क्या क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में बात कर लेते हैं एक एक करके। नाउ पहला जो हम लोग प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे वो प्रॉब्लम अभी नहीं है, लेकिन आप लोग को प्रॉब्लम हो सकता है, तो आपको मैं पहले ही आगाह कर देना चाहूंगा। क्या है वो प्रॉब्लम? वो है सीट शॉर्टेज का प्रॉब्लम। देखो, इग्नू में जो एग्जाम कंडक्ट करवाए जाते हैं और जो जो एग्जाम सेंटर अलॉट होते हैं वहां पे सीट बहुत कम होता है, स्टूडेंट बहुत ज्यादा होते हैं। तो ऐसे में प्रॉब्लम ये होता है कि अभी तो सभी जगह पे सीट अवेलेबल है, अभी अगर आप लोग Exam Form फिलअप करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन अगर आप लोग ने लेट किया तो कुछ दिन के बाद, I mean seven to ten days के बाद ही आप लोग को इस तरीका का एरर देखने को मिल सकता है, यानी कि सीट अवेलेबल ही नहीं रहेगा आप लोग का जो गिवन पेपर है उसके लिए। और ये हर सेशन में होता है, हर साल होता है, इसलिए मैं पहले ही आप लोग को बता देना चाहूंगा कि जो भी स्टूडेंट अभी तक Exam Form फिलअप नहीं किए हैं, एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं, तो वो लोग Exam Form फिलअप कर दें, नहीं तो फिर सीट अवेलेबल नहीं रहेगा। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे फिलअप करना है, आप लोग चाहे तो ये वीडियो देख सकते हो, ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है। तो ये होता यह है कि आ, कुछ दिनों के बाद जब सीट अवेलेबल नहीं होता है तो जब आप Exam Form फिलअप करोगे ना तो इस तरीके से एरर शो करेगा कि ये सब्जेक्ट के लिए जो आपने एग्जाम सेंटर सेलेक्ट किया है वहां पे सीट अवेलेबल नहीं है, कोई और सीट सेलेक्ट करें आप, कोई और सीट सेलेक्ट करें मतलब कोई और सेंटर सेलेक्ट करें, ठीक है। तो फिर आप लोग के लिए मुश्किल ये होगा कि बहुत दूर दूर एग्जाम सेंटर पर जाएगा, तो आप लोग के लिए प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए पहले से ही मैं आप लोग को बता देना चाहूंगा कि आप लोग Exam Form फिलअप जल्द से जल्द कर दें, क्योंकि इस बार स्टूडेंट बहुत ज्यादा है, इसलिए आप लोग एग्जाम फॉर्म जल्द से जल्द फिलअप कर दें, अदरवाइज आपका सेंटर दूर पड़ सकता है और आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये हुआ पहला प्रॉब्लम। दूसरा प्रॉब्लम के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने एग्जाम फॉर्म अपना सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है, उनको प्रॉब्लम ये हो रहा है कि पता नहीं चल रहा है कि एग्जाम फॉर्म मेरा सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या नहीं, क्योंकि जब वो लोग अपने स्टेटस चेक कर पा रहे हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट का डेटा नॉट एग्जिस्ट शो कर रहे हैं, यानी कि Enrolment No. does not exist. अब होता यह है कि जब आप लोग Exam Form फिलअप कर देते हो, पेमेंट कर देते हो, पेमेंट करने के बाद से जब आप लोग इस पोर्टल पे आते हो चेक करने के लिए कि आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या नहीं, तो यहाँ पे Enrolment number program sorry enrolment number और डेट ऑफ बर्थ पुट करते हो, सबमिट करते हो, तो बहुत से स्टूडेंट का शो कर देता है कि हाँ आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि आपने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे Enrolment No. does not exist show करता है।
तो मैं आप लोग को सिंपल तरीका बताना चाहूंगा कि जिससे आपको पता चले कि हाँ आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। उसके लिए आप लोग को इस पोर्टल पे जाने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप लोग Exam Form के पोर्टल पे फिर से आओ, डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करो, proceed to fill online Exam Form इसके ऊपर क्लिक करो। उसके बाद से इस पेज पे आ जाओगे, यहाँ पे अपना प्रोग्राम कोड, इनरोलमेंट नंबर और रीजन ये सिलेक्ट करो, सबमिट करोगे तो इस पोर्टल से ही आपको पता चल जाएगा कि आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट हुआ है नहीं। तो जैसे आप लोग नेक्स्ट पेज पे जाओगे तो यहाँ पे शो कर देगा you have already submitted the Exam Form for June 2022, ठीक है, and you will be allotted the latest exam centre, ठीक है। यहाँ पे कंट्रोल नंबर आपका दे दिया जाएगा, बस उस कंट्रोल नंबर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका इस तरीके से एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड हो जाएगा। तो सिंपली आप लोग को इस पोर्टल पे जाने की जरूरत नहीं है, बस आप Exam Form के पोर्टल पे फिर से आओ, इनरोलमेंट प्रोग्राम कोड और रीजन सेलेक्ट करो, सबमिट करोगे तो ये पोर्टल ही आपको बता देगा। यहाँ पे अगर कंट्रोल नंबर ऑलरेडी आपका शो करेगा that means कि आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, आपको कहीं और से एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। यहीं पे कंट्रोल नंबर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड हो जाएगा, बस इसको संभाल के रख देना, ठीक है। तो Exam Form का स्टेटस जिसका जिसका not found show कर रहा है इसका यही सोल्यूशन है। अगर इस पोर्टल पे नहीं शो करेगा आपका कुछ भी, that means कि आपका Exam Form सक्सेसफुली सबमिट नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे इंस्टेंटली अपडेट होता है और यहाँ पे अपडेट होने में थोड़ा सा वक्त लगता है। ओके, now अब हम लोग तीसरा प्रॉब्लम के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जब Exam Form फिलअप करने जाते हैं तो यहाँ पे उनको शो करता है data not found, invalid enrolment number, program code, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्यों होता है? देखो ये तीन कंडीशन में होता है। या तो आपने अपना इनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड गलत लिखा हुआ है, जैसे मैंने यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आप लोग के लिए एक गलत इनरोलमेंट नंबर लिखा हुआ है तो यहाँ पे इनवैलिड इनरोलमेंट नंबर लिखा हो शो करेगा। या फिर अगर आपने इनरोलमेंट नंबर सही लिखा हुआ है लेकिन प्रोग्राम कोड गलत लिखा हुआ है तब भी यहाँ पे invalid enrolment number, program code show करेगा। बहुत बार क्या होता है ना, स्टूडेंट यहाँ पे जो भी प्रोग्राम कोड लिखते हैं तो उसमें स्पेस दे देते हैं या कॉमा दे देते हैं या डॉट दे देते हैं, तब उनका यहाँ पे invalid enrolment number, program code show करता है। और तीसरा वजह यह है कि आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं है लेकिन फिर भी आपने यहाँ पे अपना enrolment number, program code put किया, इसलिए यहाँ पे invalid enrolment number, program code show कर रहा है, ठीक है। तो यही तीनों वजह होता है। तो आप लोग बस अपना प्रोग्राम कोड और इनरोलमेंट नंबर सही से लिखोगे तो यहाँ पे ऐसा शो नहीं करेगा, ठीक है। अगर मान लो ऐसा शो करता है, आप एलिजिबल हो लेकिन फिर भी ऐसा शो करता है, तो आपको एक मेल करना पड़ता है registrar S R D at the rate IGNOU dot A C dot in पे, और वहाँ पे बस इसका स्क्रीनशॉट अटैच कर देना, लिख देना कि I am eligible to appear for this examination but my enrolment number showing not found, ठीक है। तो वहां से रिजॉल्व कर दिया जाएगा अगर आप एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हो गए और इस तरीके से शो करता होगा तब, ठीक है। नाउ एक और प्रॉब्लम स्टूडेंट ये फेस करते हैं कि वो जब Exam Form फिलअप करते हैं तो कुछ पेपर के लिए एग्जाम देने के लिए वो एलिजिबल है लेकिन उनका कोर्स कोड ही इस Drop Down List में नहीं आता है। तो अगर आप कोई पेपर का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हो लेकिन यहाँ पे अगर Drop Down List में वो कोड नहीं आ रहा है तो आपको मेल करना पड़ता है registrar S R D at the rate IGNOU dot A C dot in पे, ठीक है। मेल में आपको लिखना क्या होगा, subject code is missing in exam form, respected sir, I am student of IGNOU with enrolment number this, program code this, I am eligible to appear for I mean in June 2022 exam for this paper, ठीक है। जो जो Subject Code नहीं शो कर रहा है उसका यहाँ पे कोड मेंशन करोगे, mention the subject code but this subject code is not available in June 2022 exam form drop down list, kindly solve this issue as soon as possible. यहाँ पे अपना contact number, enrolment number, program code लिख के भेज दोगे तो यहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आता है, डायरेक्टली ये Subject Code को आपके Exam Form में ऐड कर दिया जाता है अगर वो सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए आप एलिजिबल होगे तो, ठीक है ना। तो जो भी स्टूडेंट का इस Drop Down List में से Subject Code नहीं आ रहा है तो फिर वो लोग यहाँ पे मेल कर सकते हैं ना। अब हम लोग बात करेंगे वो सब स्टूडेंट के बारे में जिनका रिजल्ट पेंडिंग है, रिवैल्यूएशन रिजल्ट पेंडिंग है, वो अब क्या करें, एग्जाम फॉर्म फिलअप करें या रिजल्ट का वेट करें। तो देखो, पहले तो मैं वो सब स्टूडेंट को बोलूँगा कि थोड़ा सा वेट कर लेने के लिए, क्योंकि अभी 9 जून है और 15 दिन अभी भी बाकी है एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का, लास्ट डेट खत्म होने का। तो इस बीच में अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जा रहा है तो आपको पता चल जाएगा कि आप पास हो या फेल हो। अगर पास हो तो फिर एग्जाम फॉर्म फिलअप करने की जरूरत नहीं है, अगर आप पास नहीं हो तो फिर आपको एग्जाम फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अगर आपने वेट किया और तब तक भी अगर रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, या फिर जो भी स्टूडेंट का मार्क्स कम आया है और उन्होंने रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया है, अब रीचेकिंग का रिजल्ट तो डिक्लेयर होने में टाइम लगता है, तो फिर वो सब स्टूडेंट को क्या करना होगा। तो आप लोग को मैं वही रिकमेंड करूंगा कि 20 जून तक वेट कर लो। अगर तब तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता है तो फिर आपको एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देना पड़ेगा। और अगर मान लो एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के बाद से आपका Term End Exam का रिजल्ट डिक्लेयर होता है या फिर रीचेकिंग का रिजल्ट डिक्लेयर होता है और अगर आप पास हो जाते हो तो फिर आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपने एग्जाम फॉर्म फिलअप कर दिया तो आपको एग्जाम देना ही होगा, तब आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, लेकिन बस आपने जो एग्जाम फी पेमेंट किया है वो आपका वेस्ट हो जाएगा। तो इग्नू इसी तरीके से ऐसा सिचुएशन बना देता है, ऐसा चक्रव्यूह में स्टूडेंट को फंसा देता है कि उनके पास और कोई ऑप्शन रहेगा नहीं। अब मान लो लास्ट लास्ट टाइम तक अगर रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता है तो उनके पास तो कोई ऑप्शन नहीं रहेगा ना। अगर मान लो उन्होंने रिजल्ट का वेट किया और बाद में पता चला कि वो फेल हो गए और उन्होंने इधर एग्जाम फॉर्म फिलअप भी नहीं किया, तो फिर वो तो दोनों तरफ से ही फंस जाएंगे। तो इसलिए इग्नू की तरफ से भी आई uh, मीन जो एग्जाम फॉर्म रिलीज किया गया है वहाँ पे भी ये चीज़ को मेंशन कर दिया गया है कि अगर आपका रिजल्ट वेटिंग पे है, अगर डिक्लेयर नहीं हुआ है तो आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप कर दो ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि इग्नू का इग्नू को भी पता है कि एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर करने में कितना टाइम लगेगा, रीचेकिंग का रिजल्ट डिक्लेयर करने में कितना टाइम लगेगा। तो सिंपल सा बोलने का मतलब ये है, जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है कि अभी आप लोग 20 जून तक कम से कम वेट कर लो। अगर तब तक रिजल्ट आपका डिक्लेयर नहीं होता है या रीचेकिंग का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता है तो वो पेपर का आप एग्जाम फॉर्म फिलअप कर दो। अगर बाद में आप पास हो जाओगे तो फिर वो एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, अगर पास नहीं होगे तो फिर आप लोग एग्जाम दे सकते हो। नहीं तो फिर अगर आप एग्जाम फॉर्म फिलअप भी नहीं करोगे, बाद में फेल हो गए तो फिर आपको दिसंबर में एग्जाम देना पड़ेगा, तो आपके लिए और ज़्यादा वेस्टेज हो सकता है। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट फेस कर रहे हैं कि एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के दौरान उन्होंने गलती कर दिया है, कोई पेपर उनका मिस हो गया है जो उनको एग्जाम फॉर्म फिलअप करना था लेकिन वो नहीं कर पाए हैं। तो ऐसे में आप दोबारा एग्जाम फॉर्म फिलअप भी कर सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट बहुत बार पूछ रहे थे कि एग्जाम फॉर्म दोबारा फिलअप कर सकते हैं या नहीं। तो देखो, इग्नू में एग्जाम फॉर्म आप कितना बार फिल कर सकते हो इसका कोई लिमिट नहीं दिया गया है। इससे पहले बहुत सेशन में स्टूडेंट ने चार चार पाँच पाँच बार भी एग्जाम फॉर्म फिलअप किया हुआ है। बस डिफरेंसेस यही रहता है कि एग्जाम फॉर्म अगर आप मल्टीपल टाइम फिलअप करते हो तो जो लास्ट टाइम जो एग्जाम फॉर्म फिलअप करोगे और जो एग्जाम सेंटर आप सिलेक्ट करोगे वही एग्जाम सेंटर को आ, माना जाएगा फाइनल। ठीक है, आपने मान लो दो तीन बार एग्जाम फॉर्म फिलअप किया हुआ है तो जो लास्ट में आपने एग्जाम फॉर्म फिलअप किया उसमें जो एग्जाम सेंटर सेलेक्ट किया हुआ है वही फाइनल माना जाएगा, पहले वाला को सुपरसीड कर दिया जाएगा। तो बस यही डिफरेंसेस है, बाकी आप मल्टीपल टाइम भी एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो अगर आपने गलती कर दिया है, आ, कोई पेपर फिलअप करना चाहिए था नहीं फिलअप किए हो, तो आप दोबारा भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। समझ में आप लोग को? सो यही सब था इस वीडियो में June 2022 Term End Exam के लिए Exam Form Fill Up करने के दौरान स्टूडेंट जो जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था कि क्या है वो प्रॉब्लम और उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.